अब हम ऑक्सीजन परिवार के बारे में जानेंगे। ऑक्सीजन परिवार को कैल्कोजन फैमिली भी कहा जाता है क्योंकि ये अयस्क बनाने वाले होते हैं। इसे ओर फॉर्मिंग, कैल्कोजन का अर्थ होता है ओर फॉर्मिंग, ये अयस्क बनाने वाले होते हैं। प्रकृति में बहुत सारे अयस्क हैं जो ऑक्साइड और सल्फाइड के रूप में पाए जाते हैं। तो कुछ ऑक्साइड अयस्कों के नाम देखिए। एक ऑक्साइड अयस्क होता है F E two O three, इसी तरह से bauxite A L two O three dot two H two O, cassiterite tin का ऑक्साइड है एस एन ओ टू। तो ये तीनों ऑक्साइड के उदाहरण हो गए। कुछ सल्फाइड के अयस्क देख लेते हैं, एफ ई एस टू या iron pyrite, copper pyrite C U F E S two, galena P B S जो कि लेड का सल्फाइड होता है, इसी तरह से जिंक ब्लेंडी जिंक का सल्फाइड यानी जेड एन एस। तो ये जो कुछ ऑक्साइड्स और कुछ सल्फाइड हमने देखे, तो इस फैमिली में ये क्षमता होती है अयस्क बनाने की, तो इसलिए इसे कैल्कोजन फैमिली के नाम से जाना जाता है। इस परिवार में यदि हम सदस्यों के नाम देखें तो यहाँ पर ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेल्यूरियम और पोलोनियम होता है। ऑक्सीजन परमाणु क्रमांक 8, सल्फर का 16, सेलेनियम 34, टेल्यूरियम 52 और पोलोनियम का 84। तो इस तरह से बढ़ता हुआ एक परमाणु क्रमांक का सीरीज हमें दिखाई दे रहा है। वायुमंडल में जो ऑक्सीजन होता है ये आयतन के आधार पर 21% होता है। ऑक्सीजन भूपर्पटी में भार के आधार पर 46.6% भाग घेरते हैं। और जो ऑक्सीजन होता है ये सिलिकेट, कार्बोनेट, सल्फेट, ऑक्साइड इन सब के रूप में ऑक्सो लवण के रूप में प्रकृति में पाए जाते हैं। इसी तरह जो ऑक्सीजन है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भी उत्पन्न होती है। और जो ओजोन परत है वायुमंडल का, ओजोन परत जो ऑक्सीजन का ही एक अपरूप होता है ओजोन, उससे बना हुआ होता है और ओजोन परत हमारी रक्षा करती है अल्ट्रावायलेट किरणों से। तो प्रकृति में ऑक्सीजन का बहुत अधिक महत्व होता है। सल्फर भी प्रकृति में बहुत सारे सल्फेट्स या सल्फाइड के रूप में पाए जाते हैं और पृथ्वी की सतह पर सल्फर शून्य दशमलव शून्य तीन से शून्य दशमलव एक प्रतिशत तक पाए जाते हैं और ये मुक्त अवस्था में और संयुक्त अवस्था में ये सल्फाइड के रूप में या सल्फेट के रूप में पाए जाते हैं। सल्फेट के रूप में मुख्य रूप से ये जिप्सम लवण, एप्सम लवण इस तरह से बनाते हैं। तो जिप्सम लवण जैसे calcium sulphate dot two H two O, Epsom लवण जो कि मैग्नीशियम का सल्फेट होता है तो M G S O four dot seven H two O, और बेराइट्स यानी बेरियम सल्फेट। तो ये सभी सल्फेट के फॉर्म हो गए। और यदि हम सल्फाइड अयस्क देखें तो जेड एन एस या zinc blende, copper pyrite C U F E S two, iron pyrite F E S two. तो इस प्रकार से सल्फाइड और सल्फेट के रूप में यानी कंबाइंड फॉर्म में भी सल्फर पाया जाता है। सल्फर बहुत सारे प्राकृतिक पदार्थों में भी होता है, जैसे अंडे में, बालों में, प्याज में, लहसुन में, ऊन में, प्रोटीन, इस तरह से सरसों में। तो यहाँ पर ये सल्फर की मात्रा इन सभी कार्बनिक पदार्थों में भी पाई जाती है। सल्फर की कुछ मात्रा ज्वालामुखी क्षेत्र जो हैं वहाँ पर एच टू एस के रूप में पाए जाते हैं, जैसे Italy, Japan, America, Russia, Bharat और पाकिस्तान के कुछ क्षेत्रों में भी ये पाए जाते हैं। जो नेचुरल गैस है और क्रूड ऑयल, ये भी सल्फर के बहुत अच्छे स्रोत होते हैं। सेलेनियम एवं टेल्यूरियम दुर्लभ तत्व होते हैं और प्रकृति में सेलेनाइट्स या टेल्यूराइट्स के रूप में पाए जाते हैं। और जो पोलोनियम है वो रेडियो एक्टिव तत्व होते हैं। पोलोनियम एक क्षय उत्पाद है थोरियम और यूरेनियम श्रेणी का, और ये क्षय होते होते यहाँ पर थोरियम श्रेणी से क्षय होते होते या यूरेनियम श्रेणी से क्षय होते होते पहुँचते हैं पोलोनियम तक। तो पोलोनियम यहाँ पर एक क्षय उत्पाद के रूप में होता है, लेकिन यह भी एक रेडियो एक्टिव तत्व होता है। अब हम इस परिवार के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को समझेंगे। इसका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह N S two N P four होता है। N P X two, N P Y one, N P Z one इस तरह से भरा जाता है और एन एस में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका जब हम देखेंगे तो इस प्रकार से होगा। ऑक्सीजन का 8 एटॉमिक नंबर है। अगर हम हीलियम से इसको डिनोट करें यानी दो इलेक्ट्रॉन को, तो two S two, two P four outermost shell का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। सल्फर एटॉमिक नंबर 16, अगर यहाँ पर नियॉन से 10 इलेक्ट्रॉन को डिनोट करेंगे तो three S two, three P four. Selenium यहाँ 34 है सेलेनियम का एटॉमिक नंबर, ये आर्गन से रिप्लेस करेंगे 18 इलेक्ट्रॉन्स को, three D ten, four S two, four P four. इसी प्रकार टेल्यूरियम क्रिप्टॉन से यानी 36 इलेक्ट्रॉन्स को क्रिप्टॉन से रिप्लेस कर दिए, four D ten, five S two और फाइव पी फोर। पोलोनियम जेनॉन से 54 इलेक्ट्रॉन को रिप्लेस करेंगे, फिर होगा four F fourteen, five D ten, six S two और सिक्स पी फोर। तो ये सभी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में हम देख रहे हैं कि सभी में आउटर मोस्ट शेल का जो कॉम्बिनेशन है वह N S two N P four को फॉलो कर रहा है।
तो यहाँ पर जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखते हैं तो ये देखा जा रहा है कि सभी में यदि दो इलेक्ट्रॉन ये ग्रहण करते हैं तो इसका अष्टक पूर्ण हो जाता है, क्योंकि सभी के बाह्यतम कोश में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दो इलेक्ट्रॉन लेकर ये अपने अष्टक पूर्ण कर सकते हैं। अब हम इसके कुछ गुणों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले लेंगे परमाणु त्रिज्या एवं आयनिक त्रिज्या। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वर्ग में जब ऊपर से नीचे आते हैं तो कोशों की संख्या में वृद्धि होती है, नाभिकीय आवेश तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ कोशों की संख्या भी बढ़ती है। तो कोशों की संख्या में बढ़ोतरी होने से परमाणु त्रिज्या का मान बढ़ता है। तो यहाँ जो परमाणु त्रिज्या काउंट की जा रही है वो सहसंयोजक त्रिज्या को काउंट किया जा रहा है, तो वो त्रिज्या यहाँ पर बढ़ती है। तो जब हम इसको फिफ्टींथ ग्रुप के साथ कंपेयर करते हैं नाइट्रोजन फैमिली के साथ, तो ये हम बाएँ से दाएँ जा रहे हैं इस तरह से बात करते हैं, तो वहाँ पर भी नाभिकीय आवेश तो बढ़ता है लेकिन कोशों की संख्या में वृद्धि नहीं होती है। यानी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को यदि कंपेयर करें तो नाइट्रोजन के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन है two S two, two P three और ऑक्सीजन का यदि बाह्यतम कोश देखें तो two S two, two P four, तो दोनों में ही कोशों की संख्या स्थिर है, जबकि नाभिकीय आवेश ऑक्सीजन में ज़्यादा है। तो इसलिए ऑक्सीजन की जो परमाणु त्रिज्या होगी वह नाइट्रोजन से कम होती है, लेकिन ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होती है क्योंकि नाभिकीय आवेश बढ़ता है। लेकिन जब हम आयनिक त्रिज्या की बात करते हैं तो इसमें हम देख रहे हैं कि ये द्विसंयोजी आयन बनाते हैं, ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके अपना अष्टक पूरा कर लेते हैं। तो जब ये द्विसंयोजी आयन बनाते हैं तो अपने संगत परमाणु की तुलना में यदि इसके आयनिक त्रिज्या को कंपेयर करें तो वो काफ़ी अधिक पाया जाएगा। तो जब हम यहाँ उसके द्विसंयोजी आयन को देखते हैं तो वह एक अक्रिय गैस के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को शो करने लगता है। जैसे यदि ऑक्सीजन में दो इलेक्ट्रॉन ले लिया जाए ऑक्सीजन द्वारा, तो ऑक्सीजन का आठ है, आठ और दो हो जाएगा दस, तो नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा। तो ओ टू माइनस यदि करेंगे तो वो नियॉन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को दर्शाएगा, यानी अक्रिय गैस के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को दर्शाते हैं। तो जब हम अक्रिय गैस के लिए परमाणु त्रिज्या काउंट करते हैं तो वहाँ वांडरवाल त्रिज्या ली जाती है और वांडरवाल त्रिज्या सदैव सहसंयोजक त्रिज्या से अधिक होती है। तो यही कारण है कि ऑक्सीजन फैमिली में जो परमाणु त्रिज्या और आयनिक त्रिज्या का जो डिफरेंस है बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, वो इसी कारण से क्योंकि ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके एक अष्टक को कंप्लीट करते हैं और अक्रिय गैस के परमाणु क्रमांक को प्राप्त कर लेते हैं। अब हम देखेंगे आयनन एंथैल्पी, आयोनाइजेशन एंथैल्पी, आयनन ऊर्जा। तो आयनन ऊर्जा का अर्थ है जब भी किसी विलगित परमाणु से इलेक्ट्रॉन निकाला जाता है तो कुछ ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो यही ऊर्जा कहलाती है आयनन एंथैल्पी या आयनन ऊर्जा। तो जब हम ऑक्सीजन और नाइट्रोजन फैमिली को कंपेयर करते हैं तो ऑक्सीजन के लिए जो प्रथम आयनन ऊर्जा होगी वह नाइट्रोजन के प्रथम आयनन ऊर्जा से कम होती है। नाइट्रोजन के लिए प्रथम आयनन ऊर्जा का मान अधिक होता है। इसका कारण ये है कि नाइट्रोजन में अर्धपूरित कक्षक होते हैं बाह्यतम कोश। यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन में N S two N P three है, तो P में अर्धपूरित अवस्था दिखाई दे रही है, जबकि ऑक्सीजन में N S two N P four है जो अपूर्ण रूप से भरा हुआ है। तो जो अर्धपूरित कोश होते हैं, पूर्ण रूप से भरे कोश होते हैं, वो ज़्यादा स्थायी होते हैं अपूर्ण रूप से भरे हुए कोशों की तुलना में। तो नाइट्रोजन एक स्थायी संरचना को दर्शाता है, तो नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी, जबकि ऑक्सीजन के पहले इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होगी। और जब ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाता है तब यह एक स्थायी संरचना को दर्शाने लग जाएगा, यानी एक इलेक्ट्रॉन जब उसमें निकल जाता है तो अब ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को हम नाइट्रोजन के जैसा ही मान सकते हैं। यहाँ पर two S two, two P three हो जाएगा एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद। तो ऑक्सीजन की जो दूसरी आयनन ऊर्जा का मान होगा वो अधिक होगा, क्योंकि जब दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो वह एक स्थायी संरचना में से निकालना है, तो वहाँ आयनन ऊर्जा का मान अधिक होता है। जब वर्ग में ऊपर से नीचे आएँगे इस परिवार के, तो चूँकि कोशों की संख्या में वृद्धि हो रही है, नाभिक और बाह्यतम कोश के बीच का जो आकर्षण है वो कम है, तो कम ऊर्जा देकर ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला जा सकता है। तो इसलिए जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो आयनन ऊर्जा के मान में कमी होने लगती है, क्योंकि त्रिज्या में वृद्धि हो रही है। अगला गुण है क्वथनांक एवं गलनांक। तो जब ऊपर से नीचे आते हैं इस परिवार में तो मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता है। मॉलिक्यूलर वेट बढ़ने के साथ साथ जो van der Waals force of attraction है वो भी बढ़ेगा। तो जब ऊपर से नीचे आते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इसमें बढ़ता रहता है। जब हम, अ, टेल्यूरियम से पोलोनियम तक जाते हैं तो यहाँ पर चूँकि अब इलेक्ट्रॉन जो है वो three D, four D, five D के साथ साथ अब फोर एफ में भी भरने लगता है, तो फोर एफ का जो शील्डिंग, अ, इफेक्ट होता है वो कमज़ोर होता है, दुर्बल होता है, इस कारण से इसका आकार घट जाता है। तो जब आकार घट जाता है, वांडरवाल बल का जो असर है वो थोड़ा कम हो जाता है, तो यहाँ पर जो, अ, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट है वो कम हो जाएगा जब हम टेल्यूरियम से पोलोनियम तक जाते हैं। ऑक्सीकरण अवस्था को जब हम पढ़ेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर ही इसको समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन परिवार में चूँकि दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है अष्टक पूर्ण करने के लिए, तो ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकते हैं या फिर ये साझा करके भी अपने अष्टक को पूरा कर सकते हैं। तो ये जब दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेंगे तो ये ऋणात्मक ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाएँगे, और जब ये साझा करते हैं दो इलेक्ट्रॉन की तो ये धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था दर्शा सकते हैं। तो इस परिवार में जो ऑक्सीकरण अवस्था है विभिन्न तत्वों की वो देखिए, ऑक्सीजन माइनस टू, Minus one, plus one, plus two. Sulphur minus two, plus two, plus four, plus six. Selenium minus two, plus two, plus four, plus six. Tellurium minus two, plus two, plus four, plus six. Polonium plus two, plus four. तो यहाँ पर देखिए, जब हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो माइनस टू जो स्थिति है, यानी ऋणात्मक ऑक्सीकरण अवस्था की जो स्थिति है वो कम होती जा रही है, क्योंकि आकार में वृद्धि होती है तो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की जो क्षमता है वो थोड़ी कम हो जाती है। और यहाँ पर देखिए जो प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था है वह ज़्यादा स्थायी है प्लस सिक्स की तुलना में, क्योंकि plus four oxidation state lower oxidation state है और यहाँ पर अक्रिय युग्म प्रभाव के कारण ऐसा हो रहा है कि प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था ज़्यादा स्थायी होती है। तो यहाँ पर भी बाह्यतम कोश के एन एस के दो इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं, अक्रिय जोड़े की तरह कार्य करने लगते हैं। इसी कारण से यहाँ पर प्लस सिक्स की तुलना में प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्थायी हो जाती है। अब हम ऑक्सीजन के कई ऑक्सीडेशन स्टेट को जानेंगे जो धनात्मक अवस्था में है या ऋणात्मक अवस्था में है। तो कई धात्विक ऑक्साइड होते हैं जो कि आयनिक अवस्था में होते हैं, वहाँ पर ऑक्सीजन, अ, माइनस टू या माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो कर सकते हैं। तो देखिए धात्विक ऑक्साइड में sodium N A two O, sodium का oxide N A two O is equal to two N A plus plus O two minus, तो यहाँ oxy-, oxygen minus two oxidation state show कर रहा है। M G O magnesium oxide जो धातु का ही ऑक्साइड है is equal to M G two plus plus O two minus, यहाँ भी ऑक्सीडेशन स्टेट ऑक्सीजन की माइनस टू हो गई। A L two O three aluminium का ऑक्साइड है is equal to two A L three plus plus three O minus, तो यहाँ पर oxygen minus two oxidation state show करता है। धातु के कुछ परऑक्साइड्स भी हैं जहाँ oxygen minus one oxidation state show करता है, जैसे barium oxide B A O two is equal to B A two plus plus two O minus, तो ओ के ऊपर माइनस वन है, इसका अर्थ है कि यहाँ minus one oxidation state oxygen की है। दूसरा है N A two O two is equal to two N A plus plus two O minus, ये भी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन को शो कर रहा है। H two O two hydrogen peroxide, जहाँ पर हाइड्रोजन यहाँ to H plus plus oxygen के लिए टू ओ माइनस, मतलब ऑक्सीजन यहाँ minus one oxidation state show करता है। तो इन सभी उदाहरणों में हमने देखा कि ऑक्सीजन जो है वो माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। कुछ ऐसे भी उदाहरण देखेंगे जहाँ पर ऑक्सीजन धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाते हैं, ओ एफ टू एवं ओ टू एफ टू।
तो OF2 में oxygen plus two oxidation state show करता है। तो OF2 जब OF2 is equal to है O2 plus plus two F minus, तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो फ्लोरीन की तुलना में कम ऋण विद्युतीय है। फ्लोरीन अपने पूरे आवर्त सारणी में सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व होता है और दूसरे नंबर पर ऑक्सीजन होता है। तो जब ऑक्सीजन और फ्लोरीन मिलकर यौगिक बना रहे हैं तो यहाँ पर ऑक्सीजन कम ऋण विद्युतीय है फ्लोरीन की तुलना में, तो ये यहाँ पर धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाता है। जबकि O2F2 में जो ऑक्सीजन है वो plus one oxidation state show कर रहा है, यानी टू ओ प्लस और यहाँ पर टू एफ माइनस। तो ये जो धनात्मक ऑक्सीडेशन स्टेट है ऑक्सीजन की, ये OF2 और O2F2 में हमने जाना। ऑक्सीजन की जो अधिकतम ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस टू है, क्योंकि इसमें डी ऑर्बिटल नहीं पाया जाता है तो सहसंयोजकता का विस्तार नहीं हो पाता है। वैसे इस परिवार का जो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है वो माइनस टू ही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी है, आकार छोटा है प्रायः सभी का, तो ऑक्सीजन उसमें से सबसे ज़्यादा ऋण विद्युतीय है, तो माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा कॉमन होता है। लेकिन कुछ ऐसे भी तत्व हैं जिसमें कि डी ऑर्बिटल प्रेजेंट है। कुछ ऑक्सीजन के बाद के जितने भी तत्व हैं सभी में डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है, यानी वह सहसंयोजकता का विस्तार करके कई सारे यौगिक बना सकते हैं उच्च ऑक्सीकरण अवस्था वाले। तो कुछ उदाहरण हम जानेंगे कि प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जो यौगिक हैं वो हैं SO2, SeO2, TeO2 और POO2, मतलब पोलोनियम का ऑक्साइड। और प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट वाले कुछ यौगिक हैं SF6, SeF6, TeF6। अब इन सभी में हमने देखा कि प्लस फोर और प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट इसलिए ही ये शो कर पाते हैं क्योंकि इसमें डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन का प्रसार हो सकता है, सहसंयोजकता का प्रसार यहाँ पर हो सकता है।